हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Honda ACTIVA या फिर कोई भी स्कूटी हो, उसकी सर्विस आसान तरीके से हम घर पर ही कैसे करें और उसमें कौन-कौन से टूल लगते हैं, सर्विस के टाइम में कौन-कौन से पार्ट हमें चेक करने होते हैं और कौन से पार्ट चेंज करना होता है, उसके बारे में आज डिस्कशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें व्हीकल का जो engine oil है वो ड्रेन करना पड़ेगा, जो कि व्हीकल के राइट साइड में लोअर सबसे नीचे आप देखेंगे सत्रह नंबर का एक बोल्ट या ड्रेन प्लग जिसको बोलते हैं, ये लगा हुआ है। इसको हम सेवनटीन नंबर के स्पैनर से खोलेंगे और उसके बाद जितना भी engine oil है उस engine oil को हम एक ट्रे में ड्रेन कर लेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। और ये आप देख रहे हैं कि ये engine oil जो है ये काफ़ी ख़राब हो गया है, बर्न हो गया है, इसकी विस्कोसिटी भी कम हो गई है, तो इसे हमें चेंज करना होगा सर्विस के टाइम में। तो इसे हमने ड्रेन कर लिया है। अब सेम टाइम में हम जब तक engine oil ड्रेन हो रहा है तब तक हम इसके बाकी पार्ट्स चेक करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले हम इसका जो बॉडी कवर होता है, जो सबसे टॉप वाला जो इसका हुड होता है, इसको हम खोलेंगे। ये इसमें आप देख रहे हैं तीन बोल्ट लगे हुए हैं जो कि बारह नंबर के हैं, बारह एम एम के हैं। तो इनको हम बारह नंबर के सॉकेट से, स्कूटी में जो टूल किट्स होती है उस टूल किट में एक बॉक्स स्पैनर होता है जिसके द्वारा हम स्पार्क प्लग खोलते हैं, तो उसी बॉक्स स्पैनर के द्वारा भी हम उसे खोल सकते हैं। अब हम इसके लोअर के जो साइड में ग्रिल लगा होता है उसके जो दो स्क्रू हैं इनको भी खोलेंगे। इन दोनों स्क्रूओं को खोलने के बाद ही जो बॉडी कवर है वो हम उसको उठा सकते हैं, अप कर सकते हैं, क्योंकि इंजन के जो सारे पार्ट्स हैं वो इस बॉडी कवर के द्वारा ही कवर रहते हैं। जब तक इसे हम ना खोलें तो हमें दिखेंगे नहीं पार्ट्स। तो अब ये हमने हुड को जो बॉडी कवर है इसको ऊपर किया और इसमें एक स्टिक होती है, ये स्टैंड इसका बना हुआ होता है बॉडी कवर को होल्ड करने के लिए, इसको हम लगा लेंगे। अब उसके बाद हम जो एयर क्लीनर है उसके साइड वाले सारे स्क्रू खोलेंगे। एयर क्लीनर भी हमें सर्विस के टाइम में चेक करना होता है, उसकी क्लीनिंग करनी होती है या फिर रिप्लेस करना होता है कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो हम ये सारे स्क्रूओं को खोल लेंगे। स्क्रू सारे खुल चुके हैं तो अब इनको हम निकाल लेंगे। स्क्रूओं को निकालने के बाद जो आप ये कवर देख रहे हैं ये पूरा बाहर आ गया है। इस कवर को हम यहाँ से निकालेंगे और ये आप देख रहे हैं अंदर एयर क्लीनर एलिमेंट या जो है फ़िल्टर हम बोलते हैं, ये फ़िल्टर लगा हुआ है। इस फ़िल्टर की अब हम।
क्लीनिंग करेंगे। तो उससे पहले हम इसको, जो इसका एयर क्लीनर है उसको भी साफ़ कर लें। अभी आप देख रहे हैं इसमें काफ़ी डस्ट है तो इस डस्ट को हम क्लीन कर लेंगे। उस डस्ट को क्लीन करने के बाद इसका जो कवर है, कवर को भी क्लीन करेंगे, क्योंकि अंदर डस्ट नहीं होनी चाहिए। अब जिस प्रकार से हमने एलिमेंट निकाला था उसको रिफिट कर लेंगे, वापस से लगा लेंगे। और अगर ये कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब होती तो इसकी हम इसे रिप्लेस कर लेते, लेकिन ये सही है तो हम इसको एज इट इज़ लगा लेंगे क्लीन करके। इसके हमने छः स्क्रू खोले थे तो छः के छः स्क्रू को हम टाइट कर लेंगे। को प्रॉपरली टाइट करना है और बहुत ज़्यादा भी हमें इसको टाइट नहीं करना है, ये आपने ध्यान रखना है। तो आमने सामने इसको हमने क्रॉस वाइज टाइट करना है। सभी स्क्रूओं को बराबर टॉर्क के साथ टाइट करना है। अब सेम टाइम में हम स्पार्क प्लग भी इसका खोल लेंगे। ये स्पार्क प्लग खोलने के लिए टूल किट, जो स्कूटी की टूल किट है, उसी में एक स्पार्क प्लग का सॉकेट होता है जिसे बॉक्स स्पैनर बोलते हैं, और उसको हम स्क्रू ड्राइवर, इसमें होल बने हुए होते हैं, उस होल में स्क्रू ड्राइवर को फंसा के या फिर सिक्सटीन नंबर के स्पैनर अगर हमारे पास अवेलेबल है तो उसके द्वारा हम इसको खोल सकते हैं। ये स्पार्क प्लग इसको आसानी से निकालना है और ये ध्यान रखना है कि ये स्पार्क प्लग गिरे नहीं। तो इसको लूज़ करने के बाद हम हाथ से इसको पकड़ कर फिर निकालें। बस ध्यान रहे ये गिरे ना ज़मीन में। अब ये देख रहे हैं, अब ये इसमें कार्बन डिपॉजिट हुआ है तो इस कार्बन को हम क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद हम इसमें फीलर गेज की सहायता से 0.8 mm का जो गैप है वो हम सेट कर लेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो ये इसमें स्लाइड होना चाहिए फीलर गेज। फीलर गेज नहीं हो तो आपको आइडिया से 0.8 mm का गैप इसमें सेट करना है और इसको वापस उसी तरह से हम लगा देंगे। अब इसको हैंड टाइट करने के बाद हम स्क्रू ड्राइवर की सहायता से या फिर 16 नंबर का अगर स्पैनर है तो उसके द्वारा इसको हम टाइट कर लेंगे। तो उसको हैंड टाइट करने के बाद स्लाइटली बहुत हल्का इसको हम स्पैनर से टाइट करेंगे।
अगर स्पैनर नहीं है तो आप स्क्रू ड्राइवर की सहायता से भी इसको फंसा कर टाइट कर सकते हैं। अब इसकी कैप वापस से हम ये कैप जो हमने निकाली थी सप्रेसर कैप, इस कैप को भी लगा देंगे। अब ड्रेन हो चुका है engine oil, तो ड्रेन जो प्लग था उसे भी हम पूरा सेवनटीन नंबर के स्पैनर के द्वारा इसको टाइट कर लेंगे। और इसको जब हम टाइट करते हैं तो ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा ओवर टॉर्क नहीं करना है, क्योंकि ये स्लिप हो सकता है। अब ये टिप स्टिक को हम खोलेंगे। अब अगर हाथ से खुलती है ठीक है, नहीं तो हम प्लायर से इसको खोल लेंगे। प्लायर से खोलने के बाद इसको हमें क्लीन करेंगे यहाँ पर इस एरिए को। उसके बाद इसमें फनल एक कीप लगाकर engine oil इसमें फील करेंगे। तो engine oil जो है वो हमें इसमें 800 सौ M L, eight hundred M L करीब इसमें फील करना है। और फील करने के बाद डीप स्टिक द्वारा जो यहाँ पर कैप लगी हुई थी उस कैप में स्टिक होती है एक मेजरिंग स्टिक, तो इसके द्वारा हम इसका लेवल चेक करेंगे। तो जो लास्ट वाला क्रॉस का निशान है उस क्रॉस के निशान पर ये लेवल इसका होना चाहिए। अब वापस से हम बॉडी कवर की जो स्टिक थी इसको लगा लेंगे उसी ग्रुप में, और उसके बाद बॉडी कवर को नीचे डाउन करेंगे। बॉडी कवर को डाउन करने के बाद जो हमने इसके तीन बोल्ट और दो साइड के स्क्रू थे उनको लगा देंगे। ये तीनों बोल्ट को हम स्पार्क प्लग का जो बॉक्स स्पैनर इसमें दिया रहता है टूल किट में उससे, या फिर हमारे पास अगर सॉकेट स्पैनर है तो सॉकेट से हम इसको टाइट कर लेंगे। इन्हें भी बहुत ज़्यादा ओवर टाइट नहीं करना है, बारह नंबर का है तो उसके हिसाब से हमें इसमें टॉर्क देना पड़ेगा, टाइट करना पड़ेगा। तीनों को हमने बराबर हैंड टाइट करने के बाद इससे टी हैंडल द्वारा तीनों को बराबर टाइट कर लेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। अब इसमें हम टी लगा कर इनको प्रॉपरली टाइट कर लेंगे। अब ये टाइट होने के बाद इसके जो साइड वाले ग्रिल के स्क्रू हैं, ये स्क्रूओं को भी हम स्क्रू ड्राइवर की सहायता से टाइट करेंगे। दोनों तरफ के स्क्रूओं को पहले हाथ से मिला के फिर स्क्रू ड्राइवर से टाइट करना है।
अब उसके बाद जब सर्विस हो गई है तो उसकी वॉशिंग कर लेंगे। अब वॉशिंग के लिए अगर हमारे पास पंप है तो हम पंप के द्वारा कर लेंगे, नहीं तो हम नॉर्मल प्रेशर के द्वारा इसको धो सकते हैं। जिस प्रकार से आप देख रहे हैं, ये वॉशिंग हमने प्रेशर पंप के द्वारा, जो वॉशिंग पंप होता है उसके द्वारा की है यहाँ पर। तो वॉशिंग करने के बाद इसे हम धूप में सुखा लेंगे। तो आज के इस वीडियो से आपको क्लियर हुआ होगा कि Honda ACTIVA या फिर कोई भी स्कूटी है उसकी सर्विस कैसे की जाती है। तो आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें, और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको मेरे नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। Thank you everyone.